बांदा देहाद कोतवाली छेतर अंतरगत कलेक्टर पुर्वा के पास ट्राक्टर में पीछे से डंपर ने जोरदा टकर मार दिया जिससे ट्राक्टर सड़क की किनारे पलट गया और ट्राक्टर में सवार दो लोगों की मौके पर ही मौत हो गई मौत की खबर सुनकर परिवार में कोराम बचा हुआ है पुलिस के दोरे ट्राक्टर चाला को गिरफतार कर लिया गया है और डंपर भी अपने कबजे भी लेकर आगे की करवाई की जा रही है मामला बांदा ध्याद कोतवाली छेतर अंतरगत कलेक्टर पुर्वा की पास का है जहां कलेक्टर पुर्वा के रहने वाले अनिल यादो पुत्र दयाराम यादफ उम्र करीब 45 वर्ष एवं राम रखन यादफ पुत्र जागे यादफ उम्र लगभग 40 वर्ष दोनों ट्र तुरंट परीजनों को सूचना दी मौके पर पहुंची परीजन वा पुलिस के द्वारा गंबी रुप से घायल राम लखन पुत्र जागे यादफ को अंबुलन की साहिता से जिला स्पताल ले गए जहां रास्ते में राम लखन ने भी दम तोड़ दिया मौत की खबर सुन नोगार? विजन्य गुटता गुटता है जे ले एक आधिया जाले है जो पी तताल में आता है ले जी इस जापला इस्था पर इन वोंगी मौता को ने कंद तरह? वो इनके रह जाए जा ने लुटता है जांविन के रृण ने वारे है राम लात बातव है उनका नाम नाम न वलाफ देर से कदर से एक दितर दें खृँ है और अब लेगे शुचने पीछे से टखार मतें हमडनें वहीं लें है लें उए कनिके अब आप हो पेच्छा से फूरन के लिए में और जाल करें पुलिट पुलिट पुर्वा थाला किसमें आता है अधर भाई लगता है घ्राम पुर्वा के पास एक टैक्टर जा रहा था पीछे से डंफर के द्वारा उसमें टैक्कर मार दी गई जिससे टैक्टर पलट गया एक ब्यक्त अनेले आदफ उत्र दयाराम निवासी कलक्टर पुर्वा की मौपे पर मृत्य हो गई एबं दूसरे ब्यक्त राम लखन आदफ उत्र जागे आदफ पूप हेस्पिटर ले जाते समय राष्टे में इम्रत्य हो गई है डंपर एब उसके चालक को पकड़ लिया गया है तहरी प्राप्त होते ही सुतंगा धारा हूं है अभी उखपंजीत कर आउसे करवई की जाएगा